नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets.
Kark Rashi वालों, बुध का राशि परिवर्तन होने जा रहा है 19 जुलाई की रात आठ बजकर पचास मिनट पर। बुध, जिसे हम राजकुमार ग्रह भी कहते हैं, जल तत्व की राशि है Kark Rashi और यहाँ से निकलकर सिंह राशि जो सूर्य की राशि है, ग्रहों के राजा सूर्य की अग्नि तत्व की राशि सिंह राशि में बुध आ रहे हैं और यहाँ पर वो अगस्त तक रहेंगे। यहाँ पर बुध 5 अगस्त की दोपहर मार्गी से वक्री होंगे और 22 अगस्त को सुबह वक्र अवस्था में रहते हुए Kark Rashi में प्रवेश कर जाएंगे और फिर बुध 29 अगस्त को सुबह वक्री से मार्गी हो जाएंगे। इसके बाद 4 सितंबर को फिर से कर्क से सिंह राशि में जाएंगे, यानी पूरे 47 दिनों तक 47 डेज बुध इसी तरह से कर्क और फिर सिंह में गोचर करेंगे। तो आपके ऊपर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा ये तो जानेंगे, लेकिन देखिए बुध जो बुद्धि देने वाले ग्रह हैं, शेयर मार्केट, व्यापार, इंटरनेट से जुड़ा कोई भी काम, कम्युनिकेशन जैसे कार्य, मीडिया के कार्य, बैंकिंग रिसर्च फील्ड से जुड़े कार्य बुध के अंतर्गत ही आता है। अगर आप मार्केटिंग फील्ड से जुड़े हैं, अगर आप विद्यार्थी हैं, तो बुध पूरी तरह से आय आपके लाइफ को बदल सकता है। तो बुध वैसे तो अगर हम गोचर की बात करें तो सामान्यतः वो 16-17 दिन के भीतर ही परिवर्तन करते हैं। तो बुध हर व्यक्ति पर अपना विशेष प्रभाव डालेगा। चाहे आप विद्यार्थी हैं तो आपकी पढ़ाई पर प्रभाव पड़ेगा, आप नौकरी करते हैं, बैंकिंग फील्ड से जुड़े हैं, आपका काम पर इसका क्या प्रभाव होगा ये जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके लिए इनका ये महापरिवर्तन अच्छा नहीं है तब आप क्या उपाय करेंगे ये भी हम जानेंगे। तो अगर आप व्यापारी भाई हैं तब कैसा रहेगा, अगर आप वाणी के क्षेत्र से जुड़े हैं तब कैसा रहेगा, क्योंकि इस समय 47 डेज जो कि अमूमन बुध का नहीं होता इतने लंबे समय तक, लेकिन बुध सूर्य की राशि में जब प्रवेश करेंगे तो यहाँ पर आते ही वक्री हो जाएंगे। तो ऐसे में बुध पर होगा शनिदेव की दृष्टि। अब शनिदेव की दृष्टि बुध पर और बुध सिंह राशि में, तो शनिदेव स्वयं वायु राशि में बैठकर, यानी कि कुंभ राशि और मकर राशि के वे स्वामी हैं और अभी कुंभ राशि में है, तो स्वयं की राशि में बैठकर वक्र अवस्था में जब दृष्टि डालेंगे तो बुध पर वैसे तो सामान्यतः बुध और शनि की दृष्टि संबंध से नपुंसक की स्थिति उत्पन्न होती है, लेकिन इस गोचर में जैसे कि मंगल देव, देवगुरु बृहस्पति से बुध का केंद्र संबंध बना हुआ है, तो ग्रहों के राजा की राशि में कैसा प्रभाव उत्पन्न होगा, तो चलिए जानते हैं। हम लोग पहले इसी पे बात कर लेते हैं, फिर हम आगे चर्चा करेंगे। तो सिंह राशि में बुध का आना अच्छा माना जा रहा है क्योंकि बुध के शुभ प्रभाव में वृद्धि होगी। बुध के ऊपर मंगल की चतुर्थ दृष्टि है और शनिदेव की सप्तम दृष्टि रहेगी। साथ ही सूर्य के साथ बुध का द्वादश योग भी बनेगा। ऐसे में बुध बुध आपके तीसरे और बारहवें भाव के स्वामी हैं और इस समय दूसरा भाव धन भाव में गोचर करेंगे। तो बुध सिंह राशि में आएंगे यानी धन भाव में बैठेंगे, तब आपकी लाइफ पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। देखिए, सबसे पहली बात तो Kark Rashi वालों, आपके लिए दूसरे भाव में आने से शनिदेव की दृष्टि बुध पर है। अब बुध आपके खर्चों के भाव व्ययपति बनकर धन भाव में गोचर करेंगे, तो ये गोचर बहुत अच्छा नहीं है क्योंकि धन का खर्चा करवाएंगे। देवगुरु बृहस्पति से बुध का जो संबंध है वो केंद्र संबंध है, कार्य क्षेत्र के लिए ठीक है। आप अपनी वाणी से लोगों को प्रभावित करेंगे और इस समय अपने खान पान का ध्यान रखें, आप क्या खा रहे हैं, क्या पी रहे हैं। और बुध सिंह राशि में आने से धन की हानि करवाएगा, आपके जीवन में कुछ भ्रम पैदा करेगा। करियर के मामलों में अवांछित तरीके से आप जॉब बदल सकते हैं और कुछ मूल्यवान अवसर खो ना जाए, ध्यान रखें। आपको इसमें कड़ी प्रतिस्पर्धा मिलने वाली है। धन के मामलों में लापरवाही मत कीजिए, नहीं तो धन हानि होगा। और इस समय यात्रा वगैरह कर सकते हैं। जीवन साथी के साथ तालमेल बनाकर चलना होगा और स्वास्थ्य के मामले में आंखों का और अपने स्किन का ख्याल रखेंगे तो उत्तम रहेगा। अब देखिए, बुद्धि के बल पर ही आपको बुध सफलता देंगे। शनि की दृष्टि से बुध का दृष्टि होना आपको नशे की तरफ ले जा सकता है, गलत आचरण, गलत संगति की तरफ आपको ले जाएगा, आपको इससे बचना होगा और वाणी पर थोड़ा काम कीजिए। साथ ही घर के लोगों के साथ तालमेल बनाकर रहें। इस समय में क्या होगा ना, घर के लोग से आपको लगेगा परेशानी और बाहर के लोग बहुत अच्छे, इसलिए आपको अपने दिमाग का यूज करना है। और बुध से यहाँ दृष्ट होके, शनि से दृष्ट होने से क्या होगा ना, बुध आपकी भाषा को थोड़ा सा गड़बड़ कर सकते हैं, तो अपनी वाणी पर ध्यान दें और नशा तो बिल्कुल भी नहीं करना। धन के खासकर धन को लेकर ध्यान दीजिए इस समय तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि धन का नुकसान हो सकता है। और गलत संगति के चक्कर में पड़कर अपना समय मत बर्बाद करें। माँ के स्वास्थ्य का ध्यान रखें। भौतिक सुख सुविधाओं पर ज़रूरत से ज़्यादा खर्च ना करें। रोज भगवान श्री कृष्ण को तुलसी का पत्ता अर्पित करें तो आपको लाभ जरूर होगा। हम आपसे विदा लेते हैं। जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें, अपनों से शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद। हम फिर मिलेंगे।